आज आप हानिकर विचार व्यवहारों और आयोजन से दूर रहें ऐसी गड़ेश जी की सलाह है नहीं तो शादेरिक आलस से एवं व्याकुलत पढ़ेगी स्वास्त कुछ नरम गरम रहेगा सरकार विरोधी कार एवं प्रवर्तियों से दूर रहने की गड़ेश जी सलाह देते हैं नई कारे का प्रारंभ ना करें स्वास्त भी बिगड़ सकता है मन भी कुछ व्यग्र रहेगा मिथुन आज का दिन सुक्षान्ती पूर्वग भीतेगा दैनिक कारियों में ही आज फसे ना रहिएगा मन को प्रसन और हलका करने के लिए आप मनुरंजन का आसरा लेंगे कर्ग गरेश जी कहते हैं कि बहुत बड़ा आर्थिक लाब आपके प्रतीक्षा कर रहा है व्यवसाइकों के लिए आज का दिन लाबदाई है सिंग, साहित कला के प्रती आज आप में रुची रहेगी ऐसा गड़ेश जी कहते हैं, पेट संबंदित व्याधियों से शरीर अस्वस्थ रह सकता है कन्या, शारिरिक और मानसिक रूप से स्वस्थता बनाई रखने पर ध्यान देने की गड़ेश जी आपको सलहा देते हैं, माता का भी स्वास्थ विगड़ सकता है तुला, आज का दिन नई कार का प्रारंभ करने के लिए नुकूल है, ऐसा संकेत गड़ेश जी देते हैं, आध्यात्मिक विश्य तता गूड रहस्यों की ओर आकर्शन रहेगा ब्रिश्यक, गड़ेश जी कहते हैं कि परिवार जनों के साथ भ्रांती या मन दुख होने की संभावनाय अथिक हैं, वानी पर सयम रखना होगा, कारे में अपेक्षित सफलता नहीं मिलेगी धनो, आज के दिन आपको आर्थिक लाभ मिलने के संकेत हैं, ऐसा गड़ेश जी कहते हैं, किसी इस नहीं जन के घर मांगलिक प्रसंग में उपस्तित रहना होगा, अथ्वा तो धार्मिक इस थल पर जाने के भी योग हैं मकर, कोट कचहरी में साक्षी नाबननी की गड़ेश जी आपको सलहा देते हैं, मन की विग्रता आपके शारिरिक स्वास्त पर को प्रभाव ना डाले, इसका ध्यान रखियेगा कुम्ब, आज का दिन लाबदाई है, ऐसा गड़ेश जी कहते हैं, सामाजिक और आर्थिक शेत्र में आप प्रगती करें, अपरिचित पात्रों के लिए परिणाम की योग है आपके विचारों में आज द्रणता अधिक नहीं होगी, ऐसा गड़ेश जी कहते हैं, व्यवसाई में उच्च अधिकारियों से लाब होगा पदोन्नती के योग है